नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे न्यू ब्लॉग में। आज का हमारा ब्लॉग होने जा रहा है ग्वालियर क्रिकेट स्टेडियम के बारे में और हम साथ ही साथ आपको देने वाले हैं बहुत ही अहम जानकारी। यहाँ पे TEAM INDIA का ANNOUCEMENT हो चुका है, TEAM INDIA कहाँ रुकेगी, कब यहाँ पे प्रैक्टिस करने आएगी और कौन-कौन से खिलाड़ी आपको खेलते हुए दिख जाएंगे, यह सारी जानकारी इसके आज ब्लॉग में हम देने वाले हैं। तो दोस्तों फिलहाल हम आपको बता दें ग्वालियर शहर में हो रही है लगातार दो दिन से बारिश, जिसके मद्देनज़र रखते हुए अभी पिच और आउटफील्ड को जो है कवर करके रखा गया है ताकि वहाँ पे कोई भी दिक्कत ना आए और मैच काफ़ी आसानी से खेला जा सके। हम लोग नहीं चाहते हैं कि यहाँ पे मैच चौदह साल बाद हो रहा है और कोई भी ऐसी जो है अनहोनी हो, यहाँ पे मैच ना हो। हम सभी ने बहुत ही प्यार से टिकट दो घंटे के अंदर ही बुक कर ली थी, सारे पब्लिक की टिकट बुक चुकी हैं और मैच जो है हाउसफुल होने वाला है। अगर हम बात करें स्टेडियम की तो इसकी कैपेसिटी होने वाली है तीस हज़ार। चलिए दोस्तों बात करते हैं आपकी यहाँ पे भारतीय टीम में कौन-कौन आपको खेलते हुए दिखेंगे और हमारी टीम कहाँ रुकेगी और बांग्लादेश की टीम कहाँ रुकेगी। तो दोस्तों इस मैच के जो कप्तान होंगे वह होंगे सूर्य कुमार यादव और उसके उस कप्तान होंगे वो होंगे हार्दिक पांड्या। इस टीम में आपको सिर्फ दो ही जो है सीनियर खिलाड़ी देखने को मिलेंगे, उसके बाद सारे आपको नए प्लेयर देखने को मिलेंगे जिन्होंने आईपीएल में बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस किया है। दोस्तों अगर हम TEAM INDIA की बात करें तो यह रुकने वाली है उषा किरण पैलेस में, जो कि है जयंतगंज में, और साथ ही साथ हमारी अपोनेंट टीम जो है वह रुकने वाली है सिटी सेंटर के रेडिसन होटल में, जहां उनके लिए साठ कमरे बुक किए गए हैं। वहीं TEAM INDIA के लिए उषा किरण पैलेस में सैंतालीस कमरे को बुक किया गया है। अगर दोस्तों हम बात करते हैं कि यहाँ पे कौन-कौन सा मैच होगा तो पहला मैच हमारे यहाँ पे ग्वालियर में होगा जो कि छः तारीख को होगा। उसके बाद दूसरा मैच दिल्ली में होगा जो कि नौ तारीख को होगा। तीसरा मैच होगा हैदराबाद में जो कि खेला जाएगा बारह तारीख को। दोस्तों अगर हम बात करते हैं TEAM INDIA की तो यहाँ पे किस किस का चयन हुआ है तो हम आपको बता दें यहाँ पे सूर्य कुमार यादव, अभिषेक शर्मा, संजू सैमसन जो कि विकेट कीपर होने वाले हैं, रिंकू सिंह आपको यहाँ खेलते हुए दिख जाएंगे, हार्दिक पांड्या दिख जाएंगे, रियान पराग दिख जाएंगे, नीतीश कुमार रेड्डी दिख जाएंगे, शुभम दुबे जिसको आप जानते होंगे, वॉशिंगटन सुंदर जो कि एक बॉलर हैं, रवि बिश्नोई, वरुण चक्रवर्ती, जितेश शर्मा जो कि विकेट कीपर हैं, अर्शदीप सिंह जो कि एक बॉलर हैं, हर्षित राणा और मयंक यादव जो कि एक फास्ट बॉलर हैं। यह सब आपको यहाँ पे खेलते हुए दिख जाएंगे। दोस्तों अभी आपको टीम में जो है नए नए लोग दिखेंगे क्योंकि यहाँ पे पुराने खिलाड़ियों को रेस्ट दिया गया है, जैसे कि रोहित शर्मा आपको नहीं दिखेंगे, विराट कोहली नहीं दिखेंगे, जसप्रीत बुमराह नहीं दिखेंगे, ऋषभ पंत नहीं देखेंगे और साथ ही साथ शुभमन गिल भी आपको इस मैच में नहीं दिखेंगे। दोस्तों यह टीम काफ़ी नई होने वाली है और यहाँ पे इसके कप्तान होने वाले हैं हमारे सूर्य कुमार यादव और उप कप्तान होने वाले हैं हार्दिक पांड्या। साथ ही साथ अगर हम बांग्लादेश की बात करते हैं तो वह टीम भी आपको यहाँ पे दिखेगी। और दोस्तों यह दोनों टीमें जो हैं भाई दो अक्टूबर को पहुँच जाएंगी ग्वालियर और आपको इस स्टेडियम में तीन तारीख से या दो तारीख से ही जो है यहाँ पे आपको प्रैक्टिस करते हुए नज़र आएंगी।
अगर पॉसिबल होता है तो हम उसका वीडियो भी आपको बना के दिखाएंगे और बताएंगे कि यहाँ पे टीम कैसे पहुँची और कैसा यहाँ पे उसका प्रैक्टिस सेशन होगा। फिलहाल आप देख रहे हैं यहाँ पे स्टेडियम में बहुत ही ज़ोरों शोरों से काम किया जा रहा है, उसे पूरा करने की तैयारी की जा रही है। दो तारीख में सिर्फ तीन ही दिन बचे हैं और तीन से चार दिन के बाद आपको पूरे खिलाड़ी यहाँ पे देखने को मिलेंगे। यहाँ पे आपको पुलिस वगैरह देखने को मिलेगी, यहाँ पे पूरी सिक्योरिटी गार्ड आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों हमारी टिकट बुक हो चुकी है, अब हमको बस इंतज़ार है तो मैच का काफ़ी बेसब्री से कि मैच कब होगा और हम कब आपको जो है लाइव वीडियो उसका दिखाएंगे, लाइव ब्लॉग बना के दिखाएंगे। फिलहाल देखेंगे दोस्तों यहाँ पे तैयारियाँ बहुत ज़ोर शोर से की जा रही हैं, स्टेडियम का पूरा तैयार किया जा रहा है, काफ़ी अच्छा यहाँ पे बनाया जा रहा है। दोस्तों अगर इस तरफ से बात करते हैं तो आपको यहाँ एंट्री गेट वन और टू देखने को मिल जाता है, जो कि साउथ एंड में है। साउथ एंड में जिसकी टिकट है उसकी एंट्री यहाँ से होगी और नॉर्थ एंड में आपको तीन और चार गेट देखने को मिल जाता है। ऐसे यहाँ पे छः गेट हैं और एक पार्किंग के लिए पीछे से व्यवस्था की गई है, जिसमें अभी काफ़ी हद तक जो है काम होना बाकी है, क्योंकि वहाँ पानी गिरने के बाद से बहुत ज़्यादा कीचड़ सा हो गया है, उसके अंदर गाड़ी ले जाना भी मुश्किल अभी फ़िलहाल हो रहा है। देखते हैं मैच से पहले वह कैसे कवर करते हैं और क्या-क्या वहाँ पे जो है सुविधाएँ देते हैं। आम लोगों के लिए पार्किंग यहाँ पे लगता है कि है ही नहीं, स्टेडियम से बाहर ही कहीं दूर बनाई जाएगी जहाँ पे आपको अपनी गाड़ी वगैरह खड़ी करना होगा। साथ ही साथ यहाँ पे कुछ नए गेट भी बनाए जा रहे हैं, जो कि पता नहीं हो सकता है एंट्री के लिए हो या फिर टीम के लिए हो या फिर इमरजेंसी के लिए बनाए जा रहे हैं। दोस्तों यह तो पूरा पक्का है कि स्टेडियम जो है फुल होने वाला है, खचाखच भरा रहेगा और आपको मैच यहाँ पे देखने को बहुत अच्छा मिलेगा। तो दोस्तों यही थी हमारी छोटी सी जानकारी जो कि थी स्टेडियम के बारे में। कैसी लगी आपको हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।